क्या आप अपने iPhone me kisi bhi app को, किसी भी एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं, छुपाना चाहते हैं, तो ये कैसे करें, आइए जानते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं Instagram को हाइड करके दिखाऊंगा। आप इसी तरीके से किसी भी app को हाइड कर सकते हैं। तो पहले Instagram पे लॉन्ग प्रेस करेंगे इस तरीके से। अब यहाँ पर अगर आपने फेस आईडी लगा रखी है Instagram पे तो डोंट रिक्वायर फेस आईडी पे क्लिक करें, ठीक है। अब इसके बाद वापस से लॉन्ग प्रेस करना है Instagram पे एंड रिक्वायर फेस आईडी का ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करें इस वाले ऑप्शन पे। अब देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर हाइड ऐप पे क्लिक करें तो यहाँ से Instagram चले जाएगा। अगर आप यहाँ पर जाकर ऐप लाइब्रेरी में Instagram सर्च करेंगे तो भी आपको यहाँ पर Instagram नहीं मिलेगा। अब अगर आप इसे वापस लाना चाहते हैं तो इसके लिए आप नीचे जाएं, बिल्कुल नीचे, इस तरीके से एक हिडन का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देगा, इस पे क्लिक करें। फेस आईडी आपकी स्कैन करेगा और यहाँ पर आपका Instagram आपको दिख जाएगा। आप यहाँ से Instagram ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आपका Instagram दिख जाएगा। अगर आप इसे वापस लाना चाहते हैं तो इस पर लॉन्ग प्रेस करें and add to home screen कर दें, अनहाइड ऐप पे क्लिक कर दें, तो ये यहाँ पर वापस से आपकी होम स्क्रीन पे आ जाएगा Instagram, ठीक है।